इस question में हमें statement given है हमें पता लगाना है यह true है या false है यह पता लगाने के लिए यह true है या false है मैं एक example लेता हूँ यह जो symbol है मेरा यह मेरा symbol होता है subset का कहरा है A is a subset of B यानि A के सारे elements मेरे B में होंगे मैं यहाँ A को assume कर लेता हूँ 1 अब A के सारे elements B में है तो यह जो 1 है यह मेरा set B में भी होना चाहिए तो मैं B को माल लेता हूँ यहाँ पे 1,2 अब given है B is a subset of C यानि B के सारे elements मेरे C में होंगे यानि C set में 1 और 2 दोनों होंगे तो मैं C set को ले लेता हूँ 1 to 3 अब कहरा है A is a subset of C होगा यानि हमें यह प्रूव करना है कि A subset of C होगा यह तभी possible है जब सारे elements A के यानि 1 C में होंगे अब मैं notice करूँ 1 मेरा C में है यानि A subset of C मेरा सही है यानि यह जो मेरी statement है यह true है अब यह true है तो हम इसे generally प्रूव करेंगे